जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel ShivaOnlineClasses में। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ज्योग्राफी के 10 मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस के बारे में, जो कि दोस्तों आपके एग्जाम्स में बहुत ज़्यादा संख्या में आते रहते हैं। तो दोस्तों ये जो क्वेश्चंस हैं ये अच्छे और सिलेक्टेड लेवल के क्वेश्चन हैं और आपके एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं। तो दोस्तों वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना और अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट जरूर करें। और दोस्तों चैनल पर अगर नए हैं, चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को भी प्रेस जरूर कर लेना, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट होगी कि अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर लें। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो। क्वेश्चन नंबर वन है, निम्नलिखित में से कौन सा शहर भारतीय समुद्र तट से नहीं सटा है? ऑप्शन हैं आपके तिरुवनंतपुरम, मुंबई, पणजी और भुवनेश्वर। तो क्वेश्चन नंबर वन का सही आंसर है ऑप्शन डी भुवनेश्वर। ठीक है, ये जो शहर हैं ये तीनों के तीनों समुद्र तट से सटे हुए हैं। इसमें केवल एक ही शहर ऐसा है जो भुवनेश्वर है, जो कि दोस्तों किसी भी समुद्र तट से नहीं सटा हुआ है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर दो है, कंचनजंगा भारतीय राज्य सिक्किम में 8586 मीटर यानी कि 28,169 फीट पर भारत का सबसे ऊंचा स्थान है और यह संसार की कौन सी सबसे बड़ी चोटी है? तो यहाँ पर आपके कई सारे प्रश्न क्लियर हो रहे हैं, मैं आपको एक एक करके सभी बता देता हूँ। सबसे पहले तो आपका ये प्रश्न क्लियर है कि कंचनजंगा भारत के राज्य सिक्किम में है, उसकी हाइट इन मीटर 8586 मीटर है और 28,169 फीट है। ठीक है, और ये भारत का सबसे ऊंचा स्थान है। ठीक है, और यह संसार की कौन सी सबसे बड़ी चोटी है, ये आपका प्रश्न है। तो क्वेश्चन नंबर दो का आंसर है आपके ऑप्शंस हैं दूसरी सबसे बड़ी चोटी, चौथी, तीसरी या फिर पांचवी। तो क्वेश्चन नंबर दो का सही आंसर है ऑप्शन सी तीसरी। ये दोस्तों संसार की तीसरी सबसे बड़ी चोटी है। ठीक है, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िएगा, एक क्वेश्चन में आपके काफी सारे जवाब क्लियर होते चलेंगे।
तो जिन्होंने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है, वीडियो को लाइक जरूर कर दें और अपने दोस्तों के साथ में भी शेयर कर दें। क्वेश्चन नंबर थ्री है, भारत का सबसे उत्तरी बिंदु सियाचिन ग्लेशियर को किस नाम से जाना जाता है? ऑप्शन हैं आपके Indira Col, option B Indira point, option C Kibithu and option D Sikrik. तो क्वेश्चन नंबर थ्री का सही आंसर है ऑप्शन ए इंदिरा कॉल। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर फोर, पाक जल डमरू मध्य और मन्नार की खाड़ी को भारत के किस को भारत किस देश से उसके दक्षिण पूर्व में अलग करती है? ठीक है, क्वेश्चन मैं एक बार आपको फिर से पढ़ के बता देता हूँ। पाक जलडमरूमध्य और मन्नार की खाड़ी भारत को किस देश से उसके दक्षिण पूर्व में अलग करती है? ऑप्शन है आपके option A Myanmar, option B Maldives, option C Sri Lanka and option D है थाईलैंड। तो क्वेश्चन नंबर फोर का सही आंसर है आपका option C Sri Lanka. Next question है क्वेश्चन नंबर फाइव, निम्नलिखित में से भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील कौन सी है? ठीक है, तो यहाँ पर याद रखिएगा, यहाँ पर भी आपके दो क्वेश्चंस क्लियर होंगे कि मीठे पानी की झील कौन सी है और भारत की सबसे बड़ी झील कौन सी है मीठे पानी की। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर फाइव के ऑप्शंस आपके सामने आ चुके हैं। यहाँ पर दोस्तों क्वेश्चन नंबर फाइव का सही आंसर है ऑप्शन ए वुलर झील। ठीक है, तो ये जो वुलर झील है दोस्तों, ये भारत की सबसे बड़ी मीठे पानी की झील है। तो दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप इस वीडियो की पीडीएफ फाइल को डाउनलोड करना चाहते हैं तो आप हमारे Telegram channel Shiva online classes से इसको फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, क्वेश्चन नंबर सिक्स है, काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान निम्नलिखित में से किस जानवर के लिए विशेष रूप से प्रसिद्ध है? तो जो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है वो किस जानवर के लिए विशेष रूप से प्रसिद्ध है? तो सबसे पहले तो दोस्तों आपके लिए मैं ये बता दूं कि जो काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान है ये भारत के असम राज्य में स्थित है और ये भारतीय गैंडे के लिए विशेष रूप से प्रसिद्ध है। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का आपका सही आंसर है ऑप्शन ए भारतीय गैंडा। क्वेश्चन नंबर सेवन है आपका, क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान नमदाफा राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में स्थित है? तो यहाँ तक दोस्तों आपका ये क्वेश्चन जो है वो प्रश्न में ही छुपा हुआ है। आप देख सकते हैं क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान नमदाफा राष्ट्रीय उद्यान। तो अगर आपसे क्वेश्चन आता है कि क्षेत्रफल की दृष्टि से भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कौन सा है, तो आप लिख सकते हैं नमदाफा राष्ट्रीय उद्यान। उसके बाद में इस प्रश्न की बात करते हैं, ये जो राष्ट्रीय उद्यान है ये भारत के किस राज्य में स्थित है? तो क्वेश्चन नंबर सेवन का सही आंसर है आपका ऑप्शन डी अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, अब यहाँ पर आपका क्वेश्चन ऐसे भी आ सकता है कि भारत का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान किस प्रदेश में स्थित है, फिर भी आप अरुणाचल प्रदेश को ही टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा पक्षी पार्क प्रजातियों के साथ साथ भूमि क्षेत्र में दुनिया का सबसे बड़ा पार्क है? ऑप्शन है आपके Jurong bird park, option B Panna वन्यजीव अभ्यारण्य, ऑप्शन सी केवलादेव राष्ट्रीय उद्यान और ऑप्शन डी है आपका बेल्ट बोगेल पार्क वाल्स रोड। तो क्वेश्चन नंबर एट का सही आंसर है आपका option A Jurong bird park. ये जो दोस्तों जुरोंग बर्ड पार्क है ये पक्षी पार्क प्रजातियों के साथ साथ भूमि क्षेत्र में दुनिया का सबसे बड़ा पार्क है। ठीक है, क्वेश्चन नंबर नाइन है, हमारे सौरमंडल का तीसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? हमारे सौरमंडल का तीसरा सबसे बड़ा ग्रह कौन सा है? तो क्वेश्चन नंबर नाइन के ऑप्शन हैं आपके option A Prithvi, option B Shani, option C Arun और ऑप्शन डी है आपका वरुण। तो क्वेश्चन नंबर नाइन का सही आंसर है आपका ऑप्शन सी अरुण। ठीक है, हमारे सौरमंडल का जो तीसरा सबसे बड़ा ग्रह है वो है अरुण ग्रह। लास्ट क्वेश्चन है आज का क्वेश्चन नंबर दस, भारत में पचास टाइगर रिजर्व हैं। आप यहाँ पर देखते रहिएगा, नंबर वन क्वेश्चन आपका यहीं पूरा हो गया। भारत में कितने टाइगर रिजर्व हैं? भारत में पचास टाइगर रिजर्व हैं जो प्रोजेक्ट टाइगर द्वारा शासित हैं। ठीक है, जो कि प्रोजेक्ट टाइगर द्वारा शासित हैं, ऐसे भारत में पचास टाइगर रिजर्व हैं जिसे टाइगर बाघ संरक्षण प्राधिकरण एन टी सी ए द्वारा प्रशासित किया जाता है। प्रोजेक्ट टाइगर की स्थापना कब हुई? तो यहाँ पर क्वेश्चन है कि ये जो भारत के टाइगर रिजर्व पे जो जिसके द्वारा शासित किया जाता है एन टी सी ए, जिसके लिए हम हिंदी में बोलते हैं टाइगर बाघ संरक्षण प्राधिकरण, तो ये जो प्रोजेक्ट टाइगर की दोस्तों स्थापना हुई है कब हुई? तो क्वेश्चन नंबर टेन का सही आंसर होगा आपका ऑप्शन ए 1973। ठीक है, तो ये थे दोस्तों दस क्वेश्चन जो कि भूगोल के क्वेश्चन थे, जियोग्राफी के क्वेश्चन थे। तो कैसे लगे क्वेश्चन कमेंट करके जरूर बताएं। आपको ये वीडियो हमारे चैनल पर सुबह ग्यारह बजे डेली मिलती है, तो उम्मीद करेंगे दोस्तों वीडियो आपको पसंद आएगी। और अगर वीडियो पसंद आया करे तो वीडियो को लाइक और कमेंट जरूर किया करें, क्योंकि दोस्तों आपके लाइक और कमेंट से हमारे लिए मोटिवेशन मिलता है और आपके लिए अच्छे अच्छे क्वेश्चंस की वीडियोस लाकर अपलोड करने में हमें भी मज़ा आता है।
तो दोस्तों वीडियो को शेयर भी जरूर करा करें और अपने दोस्तों को भी इसमें हमारा जो चैनल है इसके साथ जोड़ें, क्योंकि दोस्तों आपके लिए पता है कि हमारे चैनल पर जनरल नॉलेज की वीडियोस के साथ में आपके लिए गवर्नमेंट जॉब की जो अपडेट होती है वो भी मिलती रहती है। तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही। Thank you for watching. कल फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।